जलेबी तो हर्याना के लोगों ने कॉंग्रस की बना दी है हमने पहले भी इस बात को लेकर करके कहा है कि हमारे कल्चर है हमारा जो अलग-अलग खान-पान का है अगर राहूल गांदि को तो उसके बारे में जानकारी नहीं है वो बीना जानकारी के ही इदर-दर वो बात करते रहते हैं अब वो गोहाना की जलेबी किसी ने गाड़ी में उनको डबा दिया कि इतनी बड़ी जलेबी भी होती है वो उससे हरान हुए है हमने कहा था कि कॉंग्रस भरस्ताचार की दलदल में फसी हुई पार्टी है और कॉंग्रस के उपर कोई विश्वास नहीं कर रहा है क् जूट बोल करके नोंने दो तीन राज्यों के अंदर सत्ता हत्याने का काम किया था देखिए जलेबी तो हर्याना के लोगों ने कॉंग्रस की बना दी है और हमने पहले भी इस बात को लेकर के कहा है कि हमारे कल्चर है हमारा जो अलग-अलग खान-पान का है रहुल गांदी को तो उसके बारे में जानकारी नहीं है हर्याना में कहां की जलेबी मसूर है कहां की चोटी जलेबी मसूर है कहां की फिरनी मसूर है कहां का गेवर मसूर है कहां की बर्फी मसूर है उसको इसकी जानकारी तो है नहीं है क्योंकि वह बिना जानकारी के ही इदर उदर वह बात करते रहते हैं अब वह गोहाना की जलेबी किसी ने गाड़ी में उनको डबा दिया कितनी बड़ी जलेबी भी होती है वह से हरान हुए देखिए वह डेट आपको बताएंगे तो देट आपको बताएंगे जल्दी सब्सक्राइब क्या होगा हुद्धा प्रश्टाचार की दलदल में फसी हुई पार्टी है और कॉंग्रस के ऊपर कोई विश्वास नहीं कर रहा है क्योंकि जूट बोलकर के नोंने दो-तिन राज्यों के अंदर सत्ता हत्याने का काम किया था चाहे वह हिमाचल परदेश है या करनार्ट कहते लंगाना है प्रन्तु दीरे-दीरे करका मकाव जूट का इनका उतरता चला गया अब विश्वास कोई नहीं कर रहा है अब जहां चुनाव होते हैं आजणिया महोदीजी के नेत्रितम में भारतिये जनता पार्टी की सरकार बन रही है बड़े मेंडेट के साथ